हेलो इबरोन कैसे हैं आप सब एक बार पुना से कोचिंग क्लास पर स्वगात है जैसा कि बच्चों आप लोगों को मैंने चैप्टर 1 से 6 तक पूरे कम्प्लीट कोशन करा दिया था चैप्टर 7 से चैप्टर 14 तक मतला अध्या 7 से अध्या 14 तक जितने भी प्रशन हैं यंपी बोट के बच्चों के लिए जो 12 फर्वरी को एक जाम होने बाला है ये कोशन करा दिरा हूं आप लोग देख लेना पाकि टाप इसमें भी टॉप जैसे 15 कोशन है नहीं 15 प्रशन है उसका भी मैं वीडियो आपको प्रवाइड कर दूँगा आप लोग देख लेना प्लेलिस्ट में मिल जाएगा बच्चों इसके पहले भी मैंने दिया था तो आप लोग जो important question का प्लेलिस्ट बना दिया हूं उसमें आप देख लेना पहला प्रशन है बच्चों प्रत्यव आर Azersk बनाना थारा कलांतर और एक धार्ती प्रतिगहात निकालना है ट्रांसफार्मर कसरा सिध्यान कारवीदी यह प्रशन बहुत ही महत्रपूड है क्योंकि स्थ्यान से सिध्यान कारवीदी से question आता ही है, इसके प्रकार से भी आता है अब चाई उच्चाई transformer में जो अंत ठीक है बच्छो डाइनेमो क्या है प्रत्यवर्ति धारा डाइनेमो का नमांकि चित्र सिध्यांत बाकी आउसत सक्ति आपको पढ़ने गिरूत नहीं है यहां तक आप पढ़ ले ना डाइनेमो इसमें भी सबसे ज़ाद हमार्मुन तीन प्रश्ण है बच्छो ट्रांसफार्म करा दूँगा इसलिए यहां पर एड नहीं कर रहा हूं तो परसान मत हो ना वह आप दो अंक वाले वीडियो जा रहे हैं इसमें लगातार उसी में आपका रिवीजन हो जाएगा उसमें 4-6 कोश्चन इसमें परावरतन किसे कहते हैं सायुगमी फोकस किसे कहते हैं इसी माद पून है परसपर संपर्क में रखे दो पतले लेंसों की संयोजन के लिए फोकस दूरी लेंस निर्माता सूत्र और आपका लेंस सूत्र प्रिजम के पदार्थ के लिए बरतनांक सरल सुचमदर्शी की आवर्धन शमता काफी महत्पूर्ण है देयन रखेगा संयोग्त सुचमदर्शी की आवर्धन शमता जब बस तू की निउनतम दूरी पर हो आगे चलते हैं, चेप्टर टिन के हम थोड़ा ही कोश्चन दे रहे हैं, बैतिकरण किसे कहते हैं, ठीके बच्चो, बैतिकरण किसे कहते हैं, ये आवसक सर्त लिख लेना, कला समध्र सुरूत से कोश्चन पूछ दिया जाता है, थोड़ा कला समध्र सुरूत पढ़ लेना, प कि ये जो chapter 10 है और chapter 9 है ये अथवा में ही रहते हैं तो इससे कम question देने का कार्ण यह है कि chapter 9 ने अच्छे तयार है तो chapter 10 आप थोड़ा बहुत कम करोगे तो भी चलेगा अब बचो ये मेरे हिसाब से selected प्रश्ण है आप लोग तयार करोगे ही करोगे बाकी इसके इलाबा भी ज पानि कुछ सर्जन क्या है देहली आपड़त से आप क्या समझते हैं परकास विद्धुत प्रभाव की परिभासा आइंस्टीन के दोरा इसका जो नियम है वो भी चीज आपको लिखना है परकास विद्धुत प्रभाव का नियम लिख कर देख सकते हैं यहां पर आइंस्ट ठीक है आगे चलें बच्छो आगे चलते हैं बोर के परमारो माडल की कमिया ठीक है बोर के परमारो माडल की कमिया बोर के माडल के प्रमुक अभिग रहीत रदर फोड का परमारो माडल बोर की कच्छा को स्थाय कच्छा क्यों कहा जाता है एदी परमारो में लेक्टरान इस्त देख सकते हैं निज अर्ध चालाक और बाह अर्ध चालाक में अंतर पियन संदी डायोड क्या है डायोड का अग्र अभिनत का रूप कि इस प्रकार से होता समझाना है यह अग्र अभिनत और पश्च अभिनत दोनों पढ़ना ध्यान रखना ठीक है अग्र अभिनत और तरंग दिश्टकाई रूप और पूर्ण तरंग दिश्टकाई रूप और पूर्ण तरंग दिश्टकाई रूप और पूर्ण तरंग दिश्टकाई रूप दिश्टकाई किसे कहते हैं यहां पर देखो बच्चो दुवारा कॉस्चन हो गया दिश्टकाई किसे कहते हैं बि करा रहा हूं तो प्लीज यार चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें प्लेइस्ट मीडियों है देख लो ने तो बाद में को किसरा और कोशन आपने कराए नहीं हम वहां पर रिवीजन करा रहें लगातार रिवीजन करा रहें नाब की बलों की दो महत्पूर्ण समस्थानिक संबारिक को समझाए नाब की भी खंडन और नाब की सुलेन में अंतर लिखी ये कोशन है बच्चो इसके चार ही कोशन दिया हूँ जादा कोशन हम दे भी नहीं रहना एना ज्यादा question नहीं दे रहे हैं आपको परसान करने नहीं नहीं भाईया ठीक है बाकी वीडियो पसंद है तो लाइक करके share कर दो चैनल पहली बारा है बच्चो चैनल को subscribe कर लो ऐसे वीडियो हम आप लोगों के लिए help करते रहेंगे हिंदी मीडियम से हैं बहुत सारे बच्चे कहते सर इंग्लिस मीडियम का तो इंग्लिस मीडियम का question दूँगा अब कल सुबह आपको मैं बच्चो दिखा दूँगा कौन कौन से प्रश्ण है टिक लगा के बता दूँगा आप लोग त्यार कर लेना ओके ठीक है जय हिंद बंदे मात्रम